हेलो एवरीवन, तो भाई हम लोग आ गए हैं वापस आपके साथ लेकर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज। इस सीरीज में हम लोग कर रहे हैं वो क्वेश्चन जो आपके स्कूल के एग्जाम में और स्कूल के टेस्ट में आ रहे हैं। तो भाई ये सीरीज उन बच्चों के लिए भी है जो बच्चे नी, नीट या जेई की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, क्योंकि आप लोग भी जो हो जेई वाले और नीट वाले कहाँ फंसते हो, क्वेश्चन में फंसते हो, न्यूमेरिकल में फंसते हो। तो भाई वही हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिस कर रहे हैं बिल्कुल जम के। तो इस सीरीज में हम काफी सारी वीडियो बना चुके हैं, जिन बच्चों ने वीडियो नहीं देखी है वो लोग भाई प्लेलिस्ट पे जाके या आई बटन पे जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं जो बाकी चैप्टर हैं हमारे। और भाई अब हम लोग जो मूव कर रहे हैं, हम लोग चल रहे हैं इस समय जो चैप्टर है हमारा वो चल रहा है particle system and rotation motion. तो ये चैप्टर हमारा चल रहा है, आज हमारी ये वीडियो नंबर टू है और इसमें हम लोग करने वाले हैं moment of inertia. तो भाई जिस तरीके से हम बाकी वीडियो में डिस्कस करते हुए आए हैं, हमने थ्योरी भी हल्की हल्की डिस्कस की है, क्वेश्चन तो हम करते ही हैं, साथ में हम थ्योरी भी डिस्कस करते हुए चलते हैं। तो भाई वो भी वही हम यहाँ पे करेंगे। और मैं आप लोगों से एक्सपेक्ट करता हूं कि भाई आप लोग भी हर क्वेश्चन को वीडियो को पॉज करके खुद सॉल्व करें और फिर देखें कि आपका आंसर सही आ रहा है या नहीं आ रहा है, तभी इस वीडियो का पूरा फायदा आपको मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं moment of inertia के क्वेश्चन। आप लोगों ने moment of inertia सब लोगों ने पढ़ा होगा, आप लोगों को पता होगा moment of inertia कितना कितना होता है। तो एक बार मैं ब्रीफ में बता देता हूँ कुछ कुछ बॉडीज का moment of inertia कितना होता है, तो ताकि हम लोगों को आगे प्रॉब्लम ना हो। तो भाई अगर हमारा एक पॉइंट मास है और point mass axis of rotation से आर दूरी पे है और इसका मास एम है, तो moment of inertia M R square होता है। मैं बेसिक बता रहा हूँ बिल्कुल। और उसके बाद अगर मान लीजिए हमारे पास कोई रिंग है और इस एक्सिस के अबाउट अगर आप इनर्शिया निकालोगे तो इसका एम आर स्क्वायर आएगा, और अगर आप रिंग का ही इनर्शिया इसके अबाउट निकालोगे तो ये M R square by two, इसका आधा हो जाएगा, इसका आधा हो जाएगा moment of inertia. अगर ये रिंग की जगह पे डिस्क होती, रिंग की जगह पे डिस्क होती है और डिस्क का आप इसके अबाउट निकालोगे तो भाई ये आपका M R square by two आएगा, मतलब इसके बराबर आएगा। और अगर ये एक्सिस आपका यहाँ पे होगा तो फिर ये इसका भी आधा यानी कि M R square by four हो जाएगा। तो ये हमारा इनर्शिया है। उसके अलावा अगर हम देखें तो स्फीयर का जो इनर्शिया होता है, स्फीयर अगर हॉलो स्फीयर है और सॉलिड है, दोनों का इनर्शिया अलग अलग होता है। हॉलो का जो इनर्शिया होता है वो ज्यादा होता है, two by three M R square. Solid का स्फीयर कम होता है, सॉलिड का इनर्शिया वो होता है आपका two by five M R square. तो ये हमें पता होना चाहिए। उसके अलावा एक रॉड का इनर्शिया भी होता है। अगर रॉड आपकी है और इसके अबाउट आप इनर्शिया निकाल रहे हो, सेंटर से कोई एक्सिस पास कर रहा है परपेंडिकुलर, तो हमारा inertia M L square by twelve होता है, ये आपको पता होना चाहिए। लेकिन अगर आप इसके अबाउट निकालोगे तो M L square by three आएगा। इसके अबाउट इनर्शिया निकालने के लिए हम लोग पैरेलल एक्सिस थ्योरम यूज करते हैं, तो वो हम आगे डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे भी अगर हमें इनर्शिया इसके अबाउट निकालना है तब भी हम पैरेलल एक्सिस थ्योरम यूज करें। मान लो एक्सिस यहाँ पे दे दिया तो इसके अबाउट निकालने के लिए हमें पैरेलल एक्सिस थ्योरम यूज करनी पड़ेगी। ऐसे अगर यहाँ पे हमें इसके अबाउट निकालना पड़ा तो ये एक्सिस पे पैरेलल है, तो जो भी एक्सिस सेंटर ऑफ मास से पैरेलल होता है वहां पे अगर हमें इनर्शिया निकालना है तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम हम लोग यूज करते हैं। वो क्या होता है आगे हम डिस्कस करेंगे। तो भाई ये बेसिक बेसिक जो है इनर्शिया है जो आपको याद रखने हैं। जब हम क्वेश्चंस करेंगे तो भाई इनसे रिलेटेड हमारी चीजें आएंगी, तो ये सब आपको याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चंस की तरफ को सीधा। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, what is the moment of inertia of a sphere of mass this and radius this about its diameter. तो एक स्फीयर है और आपको बताना है इसका इनर्शिया क्या होगा। इसका मास है बीस किलोग्राम और इसका जो रेडियस है वो है वन बाय फोर मीटर, और आपको बताना है डायमीटर के अबाउट इसका इनर्शिया I का वैल्यू कितना होगा। तो भाई यहाँ पे जो है ये नहीं दिया हुआ कि सॉलिड स्फीयर है या हॉलो स्फीयर है, तो देना चाहिए था वैसे से। तो हम लोग मान लेते हैं कि सॉलिड है ये। तो सॉलिड स्फीयर अगर है तो उसका इनर्शिया हमारा कितना होता है, two by five M R square, two by five M R square अगर सॉलिड है तो तो वैल्यू कितनी हो जाएगी टू बाय फाइव। एम कितना है हमारा, एम हमारा ट्वेंटी है और आर है हमारा वन बाय फोर, तो वन बाय फोर का स्क्वायर हो जाएगा। तो वन बाय फोर स्क्वायर हो गया ये। पाँच से काटेंगे, पाँचों के बीस, एक चार से एक चार उड़ जाएगा, दो बटे चार आया। कितना आया ये टू बाय फोर, यानी कि वन बाय टू, यानी कि पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव आया। और इसकी यूनिट क्या होगी, यूनिट क्या होगी इनर्शिया की? इनर्शिया हमारा होता है मास इंटू रेडियस का स्क्वायर, यानी कि किलोग्राम इंटू रेडियस किसमें नापोगे, मीटर में, तो किलोग्राम मीटर स्क्वायर। तो ये किलोग्राम मीटर स्क्वायर इसकी यूनिट होती है। अगर हम इसको सी जी एस में लेंगे तो ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर इसकी यूनिट हो जाएगी, राइट। तो I hope clear हुआ होगा ये, ठीक है। तो यूजुअली क्वेश्चन में जो है दिया रहता है कि सॉलिड स्फीयर है या हॉलो स्फीयर है, यहाँ पे नहीं दिया हुआ तो हम लोगों ने सॉलिड मान के कर लिया। एक बार देखते हैं आंसर में सॉलिड मान के किया है या हॉलो माना। तो आंसर में भी उन्होंने सॉलिड स्फीयर मान के ही सॉल्व किया। ओके एनीवे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, what is the moment of inertia of solid disc, why is the moment of inertia of solid disc is smaller than the ring. अभी आपने देखा था कि जो डिस्क का इनर्शिया होता है इसके अबाउट अगर मैं देखूं तो कितना आ रहा था मेरा, M R square by two आ रहा था, और रिंग का कितना आ रहा था, ये ये आ रहा था एम आर स्क्वायर। तो ये कम क्यों है? ये जो इनर्शिया है डिस्क का, अगर मास सेम है रेडियस भी सेम है दोनों की, तो इसका इनर्शिया इससे आधा क्यों है, ये आपको बताना है, इसका इनर्शिया आधा क्यों है। तो कैसे बताओगे, क्या रीजन होगा इसका, इनर्शिया कम क्यों होता है, कब होता है कम इनर्शिया? देखो कोई अगर बॉडी है, इसका मास जो है मान लीजिए यहाँ पे है, तो इनर्शिया आपका हो जाएगा एम आर स्क्वायर। अगर मान लो ये आर ज्यादा हो गया, कैपिटल आर हो गया, तो इनर्शिया हो जाएगा एम कैपिटल आर का स्क्वायर। तो अगर हमारा मास दूर है तो इनर्शिया क्या होगा, ज्यादा होगा, ठीक है। इसका इनर्शिया क्या होगा, एम इंटू कैपिटल आर का स्क्वायर। अगर मैं एक्सिस के अबाउट देखूं तो इसका इनर्शिया एम आर स्क्वायर होगा, और अगर पार्टिकल यहाँ पे है तो इनर्शिया कितना होगा, एम आर स्मॉल are का स्क्वायर, तो ये कम होगा। तो जितना पार्टिकल दूर होता है उतना इनर्शिया क्या होता है हमारा, ज्यादा होता जाता है, ठीक है। अच्छा, अब यहां पर यहां पर मान लो बहुत सारे पार्टिकल हों, तो अगर बहुत सारे पार्टिकल आपके हैं तो इनर्शिया सबका ऐड कर लेंगे हम लोग, इसका इनर्शिया निकालेंगे इसके अबाउट, तो जो दूरी होगी एम आर स्क्वायर, फिर इसकी दूरी देखेंगे कितनी है उसका एम आर स्क्वायर, फिर एम आर स्क्वायर, सारे एम आर स्क्वायर निकालेंगे, M R one square plus R two square, सबको ऐड करेंगे तो इनर्शिया आएगा, ठीक है। तो जो डिस्क है वो भी एक्चुअली ऐसी है, उसमें भी बहुत सारे पार्टिकल है, सबकी दूरी अलग अलग है एक्सिस से, तो हमने सबका इनर्शिया निकाला होगा। रिंग में भी बहुत सारे पार्टिकल है, लेकिन सबकी दूरी सेम है। यहाँ पर रिंग में क्या है, सबकी दूरी आर है, चाहे पार्टिकल यहाँ पे हो चाहे यहाँ पे हो, तो सबका इनर्शिया क्या आएगा, इसका इनर्शिया आएगा M one R one R square, अगले वाले का M two R square, M M three R square, सबका आर स्क्वायर सेम आएगा, तो नेट मिलाए क्या आ जाएगा, एम आर स्क्वायर ही आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपके जो पार्टिकल हैं, कुछ पार्टिकल तो यहाँ है लेकिन कुछ पार्टिकल अंदर भी तो हैं, तो पार्टिकल की जो दूरी है वो एक्सिस से कितनी है, वो जीरो से लेके आर तक वेरी कर रही है, हर पार्टिकल की दूरी अलग अलग है। तो जब आप इनर्शिया निकालोगे, सबको ऐड करोगे, तो आपका इनर्शिया एम आर स्क्वायर से क्या आएगा, कम आएगा, क्योंकि सबका इनर्शिया एम आर स्क्वायर थोड़ी होगा, आर तो इनका होगा जब बाहर पार्टिकल है उन्हीं का आर डिस्टेंस होगा, उन्हीं का इनर्शिया एम आर स्क्वायर होगा, लेकिन जो पार्टिकल अंदर है उनका इनर्शिया क्या होगा, उनका इनर्शिया कम होगा। तो ओवरऑल इनर्शिया क्या होता है, डिस्क का कम हो जाता है। तो हम ये बोल सकते हैं कि डिस्क के जो पार्टिकल होते हैं they are relatively closer to the axis as compare to the ring, they are relatively closer to the axis as compare to the ring, hence their as distance is less, hence their inertia is less. इसलिए हम बोल सकते हैं कि हमारा डिस्क का इनर्शिया क्या होगा, लेस होगा। तो I hope ये क्लियर हुआ होगा सबको। तो जब भी ऐसा केस होता है तो हमारा इनर्शिया क्या होता है, आ, जो है कम हो जाता है। अच्छा एक चीज और है, यहाँ पे जो डिस्क है, मान लो इस डिस्क को अगर मैं मान लो मास सेम है, इसको मैं खींच के सिलेंडर बना दूं, इसको खींच के मैं सिलेंडर ऐसा बना दूं, सिलेंडर टाइप का, तो इनर्शिया क्या होगा, इनर्शिया क्या होगा? अगर मान लो मास इसका अभी भी एम है और रेडियस are है, तो इनर्शिया क्या होगा सिलेंडर का? तो देखो यहाँ जो पार्टिकल है, जो पार्टिकल थे अलग अलग, उनको मैंने बस केवल ऐसे खींचा, मैंने इसकी दूरी थोड़ी बढ़ाई है, इसकी जो एक्स से दूरी है वो तो सेम है, पार्टिकल चाहे भाई यहाँ पे हो चाहे यहाँ पे हो, अगर वो दूरी सेम है तो इनर्शिया सेम होगा, इनर्शिया थोड़ी चेंज हो जाएगा। इनर्शिया चेंज होता होगा जब पार्टिकल को दूर ले जाओगे या पास लेके आओगे, जब आप एक्सिस से दूर या पास ले जाओगे पार्टिकल को तभी इनर्शिया चेंज होगा। यानी कि इस केस में अगर मैं ये सॉलिड स्फीयर सॉलिड सिलेंडर बना दूं तो इनर्शिया क्या होगा, इनर्शिया अगेन हमारा एम आर स्क्वायर होगा, अगेन क्या होगा, M R square by two होगा, जैसे यहाँ पे था, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा सेम रहेगा। ऐसे ही अगर मैं रिंग को खींच के बनाऊं सिलेंडर, तो एक ऐसा सिलेंडर बनेगा, ये बनेगा हॉलो सिलेंडर, हॉलो खाली अंदर से। तो इस केस में भी क्या हुआ, आपने सारे पार्टिकल की दूरी सेम रखी, पार्टिकल की दूरी अभी भी आर है, जो भी पार्टिकल आप देखो किसी भी पार्टिकल की दूरी अभी भी आर है, तो इनर्शिया क्या आएगा, अभी भी हमारा एम आर स्क्वायर आएगा। तो ये चीज हम लोग यूज कर सकते हैं। इसी कारण से जो है सिलेंडर का इनर्शिया सॉलिड का इसके बराबर होता है, हॉलो का इसके बराबर होता है। क्लियर हुआ? ओके, I hope clear है सबको, ठीक है।
Which one has larger inertia, solid hollow sphere का ज्यादा होता है सॉलिड का? तो आपको पता ही है आ, जो हॉलो का इनर्शिया होता है वो कितना होता है, हॉलो का होता है two by three M R square, और सॉलिड का कितना होता है, सॉलिड का होता है टू बाय फाइव। तो इसके अपॉन में फाइव है, तो कौन सा बड़ा हुआ, कौन सा बड़ा हुआ, ये हॉलो का इनर्शिया है और ये सॉलिड का, कौन सा बड़ा हुआ? तो यहाँ पे क्या हुआ, आई हॉलो is क्या होगा, लेस या मोर, लेस या more, more, I hollow is more than I solid. तो हॉलो का जो है इनर्शिया ज्यादा है क्योंकि टू बाय थ्री है, तो पॉइंट सिक्स सिक्स आएगा, ये पॉइंट फोर आएगा लगभग, है ना, तो ये कम आएगा। तो ऐसा ठीक है, तो ये क्यों है लेकिन वाई वाई क्यों कम है, ये इनर्शिया कम क्यों है, सॉलिड स्फीयर है ये, इसका इनर्शिया टू बाय फाइव है, इसका टू बाय थ्री है, ऐसा क्यों है? तो अगेन सेम जो रिंग वाला केस था भाई, यहाँ पे जो सॉलिड स्फीयर है, सॉलिड स्फीयर में पार्टिकल आपके जीरो से लेके आर तक वेरी कर रहे हैं। हॉलो में क्या है, हॉलो में भी कुछ पार्टिकल यहाँ पे हैं, लेकिन जो बाकी पार्टिकल हैं एक्चुअली वो क्या है, इनकी दूरी ज्यादा है, इनकी जो दूरी है सॉलिड में कुछ पार्टिकल एक्सिस के पास है, बहुत पास है पार्टिकल, बहुत सारे पार्टिकल एक्सिस के पास है। यहाँ पे जो है एक्सिस से पार्टिकल दूर हैं, अप्रोक्स जो रिलेटिवली अगर हम बोले तो रिलेटिवली क्या है, पार्टिकल हमारे एक्सिस से दूर हैं सॉलिड हॉलो के केस में, ठीक है। हमने सारा मास उड़ाई कहां रख दिया, इसके पेरीफेरी पे ले गए, जो मास था इसके अंदर उसको सारे को हम लोग ने पेरीफेरी पे ले गए, तो पेरीफेरी जो बाहर का इसका है सरफेस उस पर ले गए, तो जब मास को हम दूर ले गए एक्सिस से तो इनर्शिया क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, इनर्शिया हमारा बढ़ जाएगा। तो इस केस में क्या होता है कि आपके जो पार्टिकल होते हैं वो पास होते हैं एक्सिस से, इस केस में रिलेटिवली दूर होते हैं, इसलिए हमारा इनर्शिया क्या होता है, सॉलिड वाले का कम होता है हॉलो वाले के कंपैरिजन में, ठीक है। I hope clear हुआ होगा। ओके, कंसेप्ट क्लियर हो रहे हैं नहीं हो रहे, ठीक है। तो बेसिक कंसेप्ट है, ध्यान रखना सब, ठीक है। जो आपके क्वेश्चंस वगैरह होते हैं ना, कई बार आप जो क्वेश्चन करते हो कंपटीशन के और बाकी क्वेश्चन, तो कई बार भाई कॉन्सेप्ट से ना क्वेश्चन ये बहुत जल्दी हो जाते हैं जो इनर्शिया वाले होते हैं। कई बार ऐसा होता है कि कॉन्सेप्ट लगना पड़ता है वहां पे, तो उससे ईजिली हो जाता है। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन है, two solid sphere of same mass are made up of the different material, ठीक है, इसका मटेरियल डिफरेंट है एंड मास सेम है, मास सेम है, तो आपको बताना है कि किसका इनर्शिया ज्यादा होगा अबाउट डायमीटर। दोनों सॉलिड है, सॉलिड का इनर्शिया कितना होता है, आई कितना होता है, अभी हमने देखा था सॉलिड का इनर्शिया होता है two by five M R square, M R square होता है। ये कह रहा है किसका इनर्शिया ज्यादा है, तो भाई यहाँ पे देखो एम तो सेम है और ये भी सेम ही रहेगा फैक्टर, क्योंकि दोनों सॉलिड स्फीयर हैं। तो जो फैक्टर इनर्शिया डिपेंड करेगा बेसिकली किस पर डिपेंड करेगा, आर पे। तो अगर हमारा आर ज्यादा है तो इनर्शिया ज्यादा होगा, और अगर आर कम हो गया, उसका स्फीयर हमारा छोटा सा हो गया, तो फिर इनर्शिया भी छोटा सा कम हो जाएगा, है ना। तो आपको बताना है किसका इनर्शिया ज्यादा है। तो देखो यहाँ पे जो है हम लोग ये देख सकते हैं कि दोनों का डेंसिटी का डिफरेंस है, तो मास में, रेडियस में और डेंसिटी में रिलेशन चाहिए हमें कुछ, है ना, तभी हम देख पाएंगे कि आर का वैल्यू क्या होगा। तो देखो मास जो होता है पर यूनिट वॉल्यूम और डेंसिटी होता है, तो मास जो है वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, यहां से हम सोच सकते हैं कुछ।
और वॉल्यूम क्या होता है हमारा, क्योंकि हमें आर में रिलेशन चाहिए एक्चुअली, तो आर की फॉर्म में ये होता है four by three pi r का क्यूब इंटू रो, ये एम, ठीक है। अब दोनों स्फीयर में क्या है कि एम सेम है, तो ये भी सेम है, ये फैक्टर तो सेम ही रहेगा। तो अगर हमारा यानी हमारा r cube rho is same for both the sphere, दोनों स्फीयर के लिए आर क्यूब रो सेम है भाई, अगर ये हटा दो ये हटा दो, क्योंकि तो दोनों में एम सेम है दोनों का, और ये ये भी सेम है क्योंकि वॉल्यूम तो सेम ही आएगा, फोर बाई थ्री माने फोर बाई थ्री तो पाई तो सेम ही रहेगा दोनों में, तो ये कांस्टेंट है। तो अगर हमारा डेंसिटी ज्यादा है, तो if density या एज बोल सकते हो, आपको दिया ही हुआ है, एज डेंसिटी ऑफ किसकी ज्यादा है, one is more than density of two, तो रेडियस ऑफ वन क्या होगा, रेडियस ऑफ वन क्या होगा, ज्यादा होगा कम होगा? ये चीज कांस्टेंट है, r cube rho, r cube rho constant, तो अगर रो ज्यादा होगा तो आर कम हो जाएगा, क्योंकि इतना प्रोडक्ट कांस्टेंट है ना, तो अगर रो बढ़ेगा तो आर घट जाएगा, तो अगर रो ज्यादा है तो आर इसका कम होगा, तो अगर इसका आर कम है तो this implies that इसका इनर्शिया भी क्या हो जाएगा, यहां से हम देखेंगे तो इनर्शिया भी इसका कम हो जाएगा, क्योंकि मास दोनों का सेम है, रेडियस पे पूरी कहानी थी और रेडियस जो है पहले वाले का कम हो गया तो उसका इनर्शिया भी क्या हो गया, पहले वाले का कम आ गया, ठीक है। क्लियर हुआ, I hope clear हुआ होगा सबको। ओके ओके ओके, चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ को। What are the factor on which moment of inertia of the body depends? कौन से ऐसे फैक्टर हैं जिन पे इनर्शिया डिपेंड करता है बॉडी का, बॉडी का इनर्शिया किन पे, किन फैक्टर पे डिपेंड करता है, किस पे डिपेंड करता है बताओ। तो आप कह सकते हो कि बॉडी के मास पे डिपेंड करता है, चलो मान लेते हैं बॉडी के मास पे डिपेंड करता है, और उसके अलावा किस पे डिपेंड करेगा, M R square two by three M R square भी होता है कई बार, तो उसकी शेप पे भी डिपेंड करेगा। भाई आपका डिस्क है मान लो और एक स्फीयर है, दोनों का मास तो सेम है लेकिन दोनों का इनर्शिया अलग अलग आता है, तो शेप पे भी डिपेंड करेगा, तो it depends on the shape also. उसके अलावा और किस पे डिपेंड करेगा, और किस पे डिपेंड करेगा? अभी आपने देखा था कि रिंग के केस में भी जो इनर्शिया था वो इसके अबाउट एम आर स्क्वायर था, और जब आपने इसके अबाउट लिया तो वो आपका M R square by two आ गया था। तो यानी किस पे और डिपेंड कर रहा है, ये इस पे भी डिपेंड कर रहा है कि आपकी जो रिंग है, रिंग है वो इसके अबाउट घूम रही है या फिर इस एक्सिस के अबाउट रिंग आपकी घूम रही है, यानी एक्सिस ऑफ रोटेशन क्या है उसका, तो इस पे भी डिपेंड करेगा कि किस एक्सिस के अबाउट हम लोग बात कर रहे हैं। तो जब भी moment of inertia के क्वेश्चन आते हैं, आप जब भी किताब में क्वेश्चन देखोगे तो उसमें क्या लिखा रहेगा, उसमें लिखा रहेगा find the moment of inertia about this axis. ऐसा नहीं बोलेगा moment of inertia बताओ उसका कितना होगा, एक्सिस भी देगा आपको कि किस एक्सिस के अबाउट मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। तो ये हमारा होगा, राइट। तो यहाँ पे लिखा हुआ है जैसे mass of the body, shape and size पे भी डिपेंड करेगा, position of axis of rotation क्या है उस पर डिपेंड करेगा। तो ये सब फैक्टर होते हैं, इन पे moment of inertia हमारा डिपेंड करता है, राइट। चलिए Why is moment of inertia called rotational inertia? Moment of inertia को रोटेशनल इनर्शिया क्यों कहते हैं? ठीक है, आप लोगों ने पढ़ा होगा कि F equal to M A होता है, तो मास को हम लोग इनर्शिया बोलते हैं। कौन सा इनर्शिया? ट्रांसलेशनल इनर्शिया। मतलब बॉडी एक लाइन में मूव करती है, ट्रांसलेशन मोशन करती है, तो उस काइंड में जो इनर्शिया होता है, इनर्शिया होता है कुछ चीज को रोकना, समथिंग है ना, कम माने रोक के रखना या समथिंग करना, तो उसको बोलते हैं इनर्शिया, उसको रुकावट एक तरह की। तो जो मास होता है वो एक तरह के रुकावट होता है उसके ट्रांसलेशन मोशन पे। क्यों होता है, क्यों होता है इस केस में? क्योंकि अगर हमारा मास ज्यादा है तो बॉडी को एक्सेलरेट करने के लिए, बॉडी को एक्सेलरेट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? फोर्स ज्यादा लगाना पड़ेगा। फोर्स हमें क्या करना पड़ेगा? ज्यादा लगाना पड़ेगा। तो उस बॉडी को आपको चाहे मूव करना है, चाहे मूव करती हुई बॉडी को आपको रोकना है, अगर उसका मास ज्यादा है तो आपको क्या करना पड़ेगा? हमें फिर भाई फोर्स भी ज्यादा लगाना पड़ेगा। तो वहां पे बड़ा पहलवान चाहिए, छोटे पहलवान से काम नहीं चलेगा। अगर आपका मास बड़ा है, मान लो कोई चट्टान आ रही है, तो चट्टान को रोकने तो पहलवान चाहिए ना बड़ा, आप तो नहीं रोक पाओगे, छोटा पत्थर आ रहा है आप रोक, रोक सकते हो। तो वहां पे जो है एक मास जो है उसका इनर्शिया किस पे डिपेंड करता है? बॉडी का मास पे डिपेंड करता है, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे जो इनर्शिया होता है, कोई चीज घूम रही है तो घूम रही है तो उसका इनर्शिया किस पे डिपेंड करता है? वो डिपेंड करता है उसके moment of inertia पे। moment of inertia पे, मास पे डिपेंड नहीं करता, क्योंकि आपका इनर्शिया आपने देखा भी मास सेम था सॉलिड स्फीयर का, हॉलो स्फीयर का, लेकिन moment of inertia अलग अलग आया। तो एक्चुअली जब घूमती हुई बॉडी को आपको रोकना है तो आपको देखना पड़ेगा, घूमती हुई बॉडी मतलब जैसे मोटर है, कोई पंखा घूम रहा है, कुछ भी है, तो उसका आपको देखना पड़ेगा moment of inertia कितना है, moment of inertia कितना है। तो इसके भी हम क्वेश्चंस करेंगे जब हम लोग आ, इसकी काइनेमेटिक्स देखेंगे, जो इनर्शिया, जो इक्वेशंस ऑफ मोशन यहाँ पे लगाते हैं हम लोग ओमेगा के टर्म में घूमती हुई बॉडी के लिए, तो वहां पे हम देखेंगे कि कैसे कैसे हम लोग लगाते हैं। तो वहां पे जो है उसके इनर्शिया पे डिपेंड करेगा कि आप जो है कैसे उसको रोकते हो, ठीक है। और यहाँ पे जो होता है, अगर आप आगे जाके देखोगे जैसे F equal to M A होता है, यहाँ पे एम की जगह पे इनर्शिया आ जाता है और ए की जगह पे क्या आता है, ये एक्सेलरेशन है, यहाँ पे एंगुलर एक्सेलरेशन आ जाता है। आगे पढ़ेंगे हम लोग। ऐसे यहाँ फोर्स की जगह क्या आता है, जैसे ट्रांसलेशन मोशन में फोर्स होता है, रोटेशन मोशन में क्या होता है उसकी जगह पे ये होता है, कई लोग बच्चों ने पढ़ लिया होगा, कई नहीं पढ़ा होगा, इसको बोलते हैं टॉर्क। तो ये आगे पढ़ेंगे हम लोग, टॉर्क होता है, टॉर्क क्या होता है, कैसे निकालते हैं, आगे देखेंगे हम लोग। तो ये हमारा इक्वेशन बनता है। तो यहाँ पे जो इनर्शिया है वो सेम रोल प्ले कर रहा है जो वहाँ पे मास प्ले कर रहा है, तो इसीलिए moment of inertia को कहते हैं रोटेशनल इनर्शिया, घूमने में इनर्शिया है, ठीक है। तो rotation inertia measure the moment of inertia during the rotation motion. तो ये आप बोल सकते हो कि moment of inertia जो होता है उसका वो रोटेशनल इनर्शिया से, रोटेशन इनर्शिया में जो moment of inertia होता है वो रोल प्ले करता है ये, इसलिए हम इसको बोलते हैं, ठीक है। Okay, calculate the moment of inertia of the circular disc of mass five hundred gram and radius ten centimetre about the diameter. अब आपको जो है यहाँ पे इनर्शिया निकालना है कि आपका इनर्शिया कितना होगा। ये आपकी डिस्क है, कैसी है, सर्कुलर डिस्क है पाँच सौ ग्राम की, आधा किलोग्राम की डिस्क है भाई, पाँच सौ ग्राम की, रेडियस इसकी है टेन सेंटीमीटर और इसका मास दे रखा है भाई पाँच सौ ग्राम, आधा किलो का है। आपको बताना है इसका इनर्शिया अबाउट डायामीटर, तो इसके अबाउट बताना है, डायामीटर यहां मान लो या यहां मान लो, किसी भी मान लो, तो इसका इनर्शिया बताना है अबाउट the diameter कितना होगा। तो डिस्क का कितना होता है, डिस्क का इनर्शिया अबाउट डायामीटर कितना होता है, जल्दी बताओ। एम आर स्क्वायर बाय कितना होता है, M R square by two, नहीं M R square by four भाई, इसके about M R square by two होता है डिस्क का, इसके about M R square by four होता है। तो हमें निकालना है M R square by four की वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे जो वैल्यू दी हुई है आपको मास वगैरह वो ग्राम में दिया हुआ है, रेडियस सेंटीमीटर में दी हुई है, तो मैं आ, किलोग्राम में भी कन्वर्ट कर सकता हूँ या फिर ग्राम में भी कर सकता हूँ, आपकी मर्जी है। मैं ग्राम में निकाल लेता हूँ। तो वैल्यू जो आएगी इनर्शिया की वो क्या आएगी, M R square by four which is equal to M की वैल्यू पुट करो, आर की वैल्यू पुट करो और आराम से सो जाओ, है ना। <laughs> बस सॉल्व करो आराम से, क्वेश्चन सॉल्व। तो भाई सौ आ गया यहाँ पे, चार से डिवाइड करोगे तो पच्चीस आ जाएगा, पच्चीस की मल्टीप्लाई करोगे पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस और डबल जीरो, तो ये आ गया एक सौ पच्चीस डबल जीरो। और यूनिट क्या होगी इस बार, मास आपका ग्राम में है और ये सेंटीमीटर में, तो ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर, तो ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर हमारी यूनिट होगी, ये सी जी एस यूनिट में हम लोगों ने निकाला है, ठीक है। तो ये हमारा आया अबाउट डायामीटर। अभी एक और बोल रहा है कि about the tangent axis tangent to the disc and parallel to the diameter. तो अगर ये एक्सिस आपका इसके पैरेलल हो, यहां पर हो, टेंजेंट हो डिस्क के और डायामीटर से पैरेलल हो, तो इसके अबाउट जो है ये सेकंड पार्ट हमें बताना है कि इनर्शिया कितना होगा। तो इसके लिए हमें पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगानी पड़ेगी, उसको ब्रीफली देखते हैं कैसे कैसे हम लोग लगाते हैं। तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम में क्या होता है, देखो जैसे मान लो यहाँ पे आपको डिस्क है और डिस्क में आपको इसके अबाउट डायामीटर आपको सॉरी इसके अबाउट आपको इनर्शिया मालूम है, ठीक है। एक एक्सिस है जो सेंटर ऑफ मास से पास हो रहा है, ये यहाँ पे एक कंडीशन है कि सेंटर ऑफ मास से जो पास हो रहा है वो एक्सिस आपको लेना है। अगर आपको यहाँ पर इनर्शिया पता है, इसको बोलते हैं आई सी एम, ये आपको पता है, इस डिस्क का मास आपको पता है, ठीक है, चाहे डिस्क हो या स्फीयर हो या कुछ भी हो, सबके लिए वैलिड है ये। तो आपको जो है ये वाला इनर्शिया पता है और आपको निकालना है इनर्शिया अबाउट this axis जो उसके पैरेलल है, तो आपको ये आई बताना है। तो आई क्या होता है यहाँ पे, अगर आपको इन दोनों के बीच की दूरी पता है, अगर इन दोनों के बीच की दूरी मान लो डी है, ठीक है, तो इनका जो इनर्शिया आई होगा वो आई क्या होगा, आई होगा आई सी एम जो इनर्शिया इसके अबाउट है, प्लस प्लस उसमें क्या होगा एम इसका मास इंटू डी स्क्वायर, ये आपको ऐड करना पड़ेगा। तो जो आपका इनर्शिया आएगा ये वाला वो I C M plus M D square आएगा। यहाँ पे कंडीशन क्या है, ये वाला जो एक्सिस है वो सेंटर ऑफ मास से पास होना चाहिए, दूसरा वाला एक्सिस इसके पैरेलल होना चाहिए और डिस्टेंस उनके बीच का डी है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा कि ये पैरेलल होना चाहिए, ऐसा नहीं कि कुछ और ऑब्लिक हो या समथिंग हो, वो नहीं चलेगा। तो यहाँ पे ऐसा हो। अब उसने क्या बोला इस केस में, आप क्वेश्चन पे आते हैं, उसने बोला कि आपके पास ये क्या है, डिस्क थी है, हाँ ये डिस्क थी, तो उसने बोला कि डिस्क है और डिस्क क्या इसके अबाउट बताओ इनर्शिया कितना होगा। तो ये जो इनर्शिया होगा आई, वो कितना हो जाएगा, I C M, I C M आप निकाल चुके हो एक सौ पच्चीस कितना था, एक सौ पच्चीस double zero double zero plus M D square. M कितना है हमारा, एम हमारा पांच सौ ग्राम है जहां तक मुझे याद आ रहा है, और डी कितना है, डायमीटर, सॉरी डिस्टेंस कितना है यहाँ पे, डी मतलब डिस्टेंस है यहाँ पे, ठीक है। डी कितना है, डी जो है यहाँ पे आर के बराबर हो जाएगा, जिसकी रेडियस है डिस्क की वही डिस्टेंस होगा दोनों के बीच का, क्योंकि एक एक्सिस यहाँ पे एक एक्सिस यहाँ पे। तो डी कितना है टेन, टेन का स्क्वायर कर लो तो भाई कितना आ गया सौ, पांच सौ इंटू सौ, तो एक दो जीरो हो गया, कितना हो गया पचास हजार हो गया, ये पचास हजार। और ये कितना था, ये था हमारा इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार, ये था बारह हजार पांच सौ। दोनों को ऐड करेंगे तो भाई ये हो जाएगा पचास और बारह माने बासठ हजार पांच सौ, और यूनिट हो जाएगी ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर। तो भाई हमारा इनर्शिया जो है बासठ हजार पांच सौ ग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर इस केस में आ रहा है, ठीक है। तो इजी है ये, कैलकुलेशन करनी है आपको, और ये आपको थ्योरम पता होनी चाहिए बेसिकली, और ये इनर्शिया पता होना चाहिए, तो आप इजीली निकाल सकते हो, ठीक है। तो कोनो घबराने की जरूरत नहीं यहाँ पर, अगर आपको ये पता है तो आराम से आपके आंसर आते जाएंगे आते जाएंगे, उस वैल्यू पुट करते जाओ, आंसर निकालते जाओ, मजे लेते रहो, नंबर आते रहेंगे आपके, और कोई भी जो है टेंशन लेने की कतई जरूरत नहीं है, आराम से जो है मस्त होकर क्वेश्चन करो, ठीक है। Axis passing through centre and perpendicular to the plane. अच्छा, इस बार जो एक्सिस है हमारा वो सेंटर से पास कर रहा है और परपेंडिकुलर टू the plane है, तो इस बार हमारा एक्सिस यहाँ पे है, तो क्या हुआ, कर लेंगे, ये भी कर लेंगे। जब वो कर लिया तो ये तो और आसान है। इस बार इनर्शिया क्या होगा, यहाँ पे यहाँ से अगर निकालेंगे तो इनर्शिया क्या होगा, ये होता है हमारा एम आर स्क्वायर अपॉन में कितना होगा, एम आर स्क्वायर होगा, एम आर स्क्वायर में कुछ होगा अपॉन में, डिस्क एक्सिस डिस्क है ये, तो क्या होगा एम आर स्क्वायर अपॉन में two, M R square upon में टू हमारा इनर्शिया होगा। तो इनर्शिया का वैल्यू क्या आएगा, एम आर स्क्वायर अपॉन में टू, एम हमारा पांच सौ ग्राम, आर हमारा दस सेंटीमीटर, तो दस का स्क्वायर करेंगे यहाँ पे सौ डिवाइड बाय टू है, एक्चुअली इसको काट लेते तो इजी रहेगा, ढाई सौ हो जाएगा, तो ये ढाई सौ और उसके आगे एक जीरो दो जीरो और लगा दो, तो कितना आ गया पच्चीस हजार, तो कितना हो गया kilo sorry gram centimetre square, तो पच्चीस हजार ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर इसका भी इनर्शिया आ गया। तो ये भी निकाल लिया, कौन सी बड़ी बात है, निकाल लिया ये भी, है ना, तुम भी निकाल लोगे आराम से, पच्चीस हजार ग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर मतलब। ओके, अब हमारे पास आया क्वेश्चन, तो ये थोड़ा सा अब जो है क्वेश्चन आया ढंग का, मतलब ठीक ठाक क्वेश्चन है, ढंग का तो नहीं बोलूंगा पर ठीक है, लॉजिकल है थोड़ा। Three point masses M one, M two, M three are placed on the vertical triangle vertices of a triangle of length L. What is the moment of inertia of the system about the axis passing through the median of the triangle passing through the M one? तो ये सब लिखा हुआ है यहाँ पे, तो उसका मतलब क्या हुआ है, देखो तीन पार्टिकल हैं आपके, कुल मिला के कहानी ये है, तीन पार्टिकल हैं ये आपके रखे हुए हैं, M one, M two, M three नाम के तीन पार्टिकल हैं, तीन दैत्य हैं M one, M two, M three नाम के, और ये कहाँ पे बैठे हुए हैं, ये बैठे हुए हैं आपके ट्राइंगल के तीन कोनों में, ठीक है। तो vertices of an equilateral triangle, triangle equilateral है, लेंथ सबकी एल है तीनों साइड की, तो ये जो है यहाँ पे है, आपको बताना moment of inertia. तो ये आपको इनर्शिया पूछ रहा है अबाउट the axis. देखो मैंने आपको कहा था ना एक्सिस जरूर लिखेगा, तो एक्सिस कहां से है, अलोंग the median, तो मीडियन के अलोंग होना चाहिए of the triangle passing through M one. तो भाई एम वन से मीडियन होनी चाहिए। मैं मीडियन क्या होती है, मैं आपको लास्ट टाइम भी डिस्कस किया था जब हम लोगों ने सेंटर ऑफ मास पढ़ा था कि मीडियन जो होता है, मीडियन का मतलब होता है कि जो सामने वाली साइड को इक्वल पार्ट में डिवाइड करे उसको मीडियन बोलते हैं। तो एम वन से अगर आप ऐसी लाइन डालोगे तो इसको हम बोलेंगे मीडियन, जो सामने वाली साइड को इक्वल पार्ट में डिवाइड करे। तो ये एम वन यहाँ पे है, एम टू यहाँ पे है, और ये एम थ्री है, ये एल है, ये एल है, और ये आधा आधा हो गया तो ये एल बाई टू हो गया और ये एल बाई टू हो गया। ठीक है, डन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक, अब क्या निकालना है, इनर्शिया निकालना है इसके अबाउट। अब इनर्शिया क्या होता है, इनर्शिया हमारा होता है एम वन इंटू उसका डिस्टेंस जो होगा एक्सिस से उसका स्क्वायर। तो एम वन का डिस्टेंस कितना है एक्सिस से, एम वन का डिस्टेंस कितना है भाई, एम वन तो एक्सिस पे रखा हुआ है तो उसका डिस्टेंस तो जीरो ही है, तो उसका इनर्शिया वो क्या हो जाएगा, एम वन इंटू जीरो का स्क्वायर। ठीक है, अच्छा यहाँ पे एक चीज ध्यान देना, कई बार क्या होता है क्वेश्चन में ऐसा बोलता है कि स्फीयर रखा हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे एक स्फीयर रखा है, यहाँ पे एक स्फीयर रखा है, यहाँ पे एक स्फीयर रखा है। अब बताओ इनर्शिया कितना होगा। तो अगर स्फीयर यहाँ पे रखा हुआ है इस एक्सिस के अबाउट अगर आप इनर्शिया निकालोगे तो क्या लिखोगे आप, तब आप लिखोगे कि जो स्फीयर का इनर्शिया होता है, मतलब अगर एक्सिस यहाँ से पास कर रहा है उसके सेंटर से, तो इनर्शिया कितना होता है स्फीयर का, two by five M R square अगर सॉलिड है तो, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे two by five M R square, फिर हम जीरो नहीं लिखते, लेकिन क्योंकि यहाँ पे पॉइंट, ठीक है ये होगा। अच्छा मान लो अगर ये स्फीयर यहाँ पे रखा हुआ तो क्या लिखेंगे उस केस में लिखेंगे स्फीयर का इनर्शिया अबाउट इसकी एक्सिस कितना होगा, two by five M R square, वो तो होगा ही होगा अगर मान लो यहाँ पे स्फीयर होता तो, तो इसके about two by five M R square होता, प्लस पर, आ, हम पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाते, तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम क्या बोलती है कि अगर इसके अबाउट आपका इनर्शिया कुछ है आपको पता है तो इसके अबाउट कितना होगा, प्लस एम डी स्क्वायर जो हमने पहले किया वो करना पड़ेगा। तो जो इसका इनर्शिया होता है एक्चुअली उस केस में कितना होता, two by five M three R square होता, two by five sorry M M three R square ये हुआ, और प्लस एम डी स्क्वायर करेंगे तो एम डी मतलब एम थ्री इंटू डी कितना यहाँ पे एल बाई टू का स्क्वायर। तो ये करते हैं हम लोग। अगर ये स्फीयर होते तो इसका इनर्शिया होता two by five M R square, इसका इतना होता और इसका एम टू वाला करके ये भी आ जाता। लेकिन यहाँ पे स्फीयर नहीं है, यहाँ पे क्या है, पॉइंट मासेस है, पॉइंट, उनका रेडियस है ही नहीं, रेडियस जीरो है। तो अगर रेडियस जीरो है तो ये वाली चीज हमारी जीरो हो गई, तो इनर्शिया कितना बचा, केवल ये बचेगा। और यहाँ पे जो पार्टिकल होगा उसका इनर्शिया कितना हो जाएगा, तो जीरो ही हो जाएगा, two by five M R square है, एम आर आर जीरो है हमारा, तो इसलिए हमने यहाँ पे जीरो लिखा। ध्यान देना, कई बार बच्चे कंफ्यूज जाते हैं स्फीयर में और पॉइंट पार्टिकल यहाँ पे लिखा होगा, उन दोनों में डिफरेंस है, दोनों अलग अलग है, दोनों को अलग से अलग अलग आंख से देखना, एक आंख से नहीं देखना, ठीक है। तो भाई दोनों अलग अलग है। यहाँ पे क्या होगा एम टू, अच्छा एम टू का कितना हो जाएगा, एम टू का डिस्टेंस कितना है, एम डी स्क्वायर होता है फॉर्मूला, तो एम एल बाई टू का स्क्वायर हो गया, ठीक है।
कोई पार्टिकल अगर आर डिस्टेंस में तो फॉर्मूला क्या होता है, एम आर स्क्वायर होता है। अगर कोई particle point particle r distance में तो सीधा एम आर स्क्वायर लगा देंगे, बस कोई जरूरत नहीं है। अगर स्फीयर होता तो पहले हम इसके एक्सिस के अबाउट निकालते, अपने एक्सिस के अबाउट, और फिर उसको यहाँ शिफ्ट करते, तो पहले ये निकालते और फिर उसको प्लस करते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्योंकि पॉइंट मास है तो केवल हमें एम आर स्क्वायर लगाना है। ऐसे हम इसका निकालेंगे तो ये भी पॉइंट मास है तो M three into L by two का स्क्वायर, तो ये हमारा इनर्शिया हो गया। इसको ऐड कर लो सबको, तो ये तो जीरो हो गया, तो केवल ये एम टू आ गया, ये एल स्क्वायर बाय फोर, ये भी एल स्क्वायर बाय फोर हो जाएगा, तो दोनों को ऐड कर लो, एल स्क्वायर बाय फोर को कॉमन ले लो, तो एल स्क्वायर अपॉन में फोर को कॉमन ले लिया, तो हमारा आंसर क्या आया, M two plus M three L square by four. तो भाई ये हमारा इनर्शिया आया है। तो एक बार आंसर चेक कर लेते हैं भाई क्या आंसर है हमारा, ये निकालना था क्या हमें, ओके चेक कर लेते हैं एक बार। M two plus M three L square by four होना चाहिए, यहाँ पे टू लिखा है, तो इन्होंने गलती करी हुई है क्योंकि ये एल बाय टू का स्क्वायर है तो यहाँ पे फोर आ जाएगा ये, ठीक है। तो ये एल स्क्वायर अपॉन में फोर हो जाएगा, ठीक है, ये भी एल स्क्वायर अपॉन में फोर हो जाएगा, तो उसका इसमें जीरो माना है, इस वाले का एल बाय टू का स्क्वायर करेंगे तो एल स्क्वायर अपॉन में फोर, और वो भी एल स्क्वायर अपॉन में फोर, ठीक है, डन, ओके। तो ध्यान रखिएगा जो मैंने आपको स्फीयर वाला बात बताई है काफी इंपॉर्टेंट है, राइट। ओके, एक और क्वेश्चन हमारे सामने आ गया है, ये भी ट्रायंगल दिख रहा है मुझे, क्या इस बार क्या लिखा है, three particle each of mass M are situated on a vertices of a triangle. तीन पार्टिकल हैं यहाँ पे, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, फिर दोबारा साइड इस बार ए दी हुई है, पिछली बार एल थी, इस बार ए है, कोई बात नहीं, एक ही बात है, क्या फर्क पड़ता है, की फर्क पैंदा है, ए मान लो। Find the moment of inertia of the system about the P X, आपको बताना है इसके अबाउट इनर्शिया कितना होगा, इस बार एक्सिस यहां पर है and axis P and P X which is perpendicular to P R, तो इस साइड के परपेंडिकुलर है वो एक्सिस, तो आपको बताना है यहाँ पे इनर्शिया कितना होगा। तो भाई इनर्शिया निकालते हैं, एक बाय वन बाय वन करके निकालते हैं। तो जो हमारा इनर्शिया होगा वो होगा हमारा inertia of P plus inertia of R plus inertia of Q। अगर मैं इसका टोटल इनर्शिया निकालूंगा बॉडी का, तो तीनों इनर्शिया हमें ऐड करने पड़ेंगे, ऐड करने पड़ेंगे। अब यहाँ पे इनर्शिया कितना होगा, P का इनर्शिया कितना होगा, P तो भाई एक्सिस पे रखा हुआ है, जो P particle है वो तो एक्सिस पे ही है, दूरी है ही नहीं उसकी, तो उसका इनर्शिया तो जीरो हो जाएगा। P वाले का जीरो हो गया। अब बचा R, R का कितना होगा, R की दूरी R A है यहाँ पे, और मास कितना है, मास इसका दिया हुआ है M, सबका मास M है, तो इसका मास भी M है, तो M into A square, M R square होता है फॉर्मूला, तो M into ए स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब आते हैं इस वाले पार्टिकल Q पे, Q की बात करते हैं। Q की जो दूरी होगी एक्सिस से, देखो ये एक्सिस है, एक्सिस से जो दूरी होगी, हमें परपेंडिकुलर दूरी लेते हैं हमेशा, ध्यान रखिएगा, परपेंडिकुलर दूरी लेते हैं ये वाली, जब भी दूरी लोगे तो परपेंडिकुलर फ्रॉम the axis लेंगे। तो ये दूरी होगी आपकी कितनी होगी, ये आपको निकालनी पड़ेगी। तो यहाँ पे देखो ये ए है और ये आपका एंगल जो है वो सिक्सटी डिग्री है, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ये इक्विलेटरल है ना, तो ये आपका थर्टी हो जाएगा।
थर्टी हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा साइड अगर आप निकालोगे तो, तो आपको पता होगा अगर ये साइड ए होती है और ये नाइन्टी है तो ये वाला ए कॉस थर्टी और ये ए साइन थर्टी, जैसे हम फोर्स को रिजोल्व करते हैं कॉस थीटा और साइन थीटा में, ऐसे ये ए कॉस थर्टी और ये ए साइन थर्टी होगा। नहीं अदरवाइज आप निकाल के देख लेना, sine thirty equal to perpendicular base करोगे तब भी आ जाएगा, ठीक है। कर देता हूँ चलो मैं, sine thirty equal to perpendicular, यानी कि हमें जो दूरी निकालनी है इसको कुछ मान लेते हैं, आर मान लेते हैं, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस कितना है हमारा, बेस हमारा ये परपेंडिकुलर है अपॉन में सॉरी हाइपोटेनियस होता है तो ए आ जाएगा यहाँ पे, तो ये कितना आ जाएगा आर इक्वल टू, ये एक ही यहाँ मल्टीप्लाई होगी तो ए बाय टू हो जाएगा, क्योंकि sine theta one by two होगा तो r equal to a by two. तो हमारा डिस्टेंस कितना हो गया, ये वाला जो डिस्टेंस है वो ए बाय टू के बराबर है। और वैसे भी यार इक्विलेटरल ट्रायंगल था तो ये बीच में होना ही चाहिए पार्टिकल है, ये जो पार्टिकल होगा ये ए है पूरा तो ये ए बाय टू पे होगा, सिमेट्री से ये भी ए बाय टू होगा, ये भी ए बाय टू होगा, ठीक है। तो ये ए बाय टू होना चाहिए था, तो ये सही आया हमारा, यानी एम ए बाई टू का स्क्वायर और ऐड करना हमें। अब क्या करना है, इसका इनर्शिया निकालेंगे तो एम ए बाई टू का स्क्वायर, तो भाई ये एम ए स्क्वायर आया plus M A square by four हो जाएगा ये वाला, है ना। तो एम को बाहर ले लेता हूं मैं, ए स्क्वायर को भी बाहर ले लेता हूं, ये तो वन बचा यहाँ पे, और यहाँ पे कितना बचा वन बाई टू का स्क्वायर यानी वन बाई फोर। एल सी एम लेंगे तो फोर प्लस वन फाइव, तो five by four M A square हमारा आंसर आ जाना है, और आपको लिख के आ जाना है पेपर में बस, और नंबर मिल जाएंगे, नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये करना है हमें, तो ये हमारा आंसर आया five by four M R square, M A square आया, मैंने आर स्क्वायर कर दिया क्या, A A square, five by four A square लिखा है भाई, देख लो भाई सही लिखा है गलत नहीं लिखा है, ठीक है। Five by four M A square is the right answer. तो भाई इस तरीके से हम लोगों ने moment of inertia के कुछ क्वेश्चन यहाँ पे कर लिए हैं, कुछ और अच्छे क्वेश्चन हम लोग जो है इसके नेक्स्ट पार्ट में करने जा रहे हैं। तो भाई नेक्स्ट पार्ट के लिए सब लोग जो है प्लेलिस्ट पे जाकर या फिर जो है आई बटन पे जाके क्लिक करें और भाई वहां पे बाकी वीडियो भी देखें इस चैप्टर की। तो भाई हम आपसे मिलेंगे अब अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, अगले कंसेप्ट के साथ। टिल then bye, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।